नमस्कार साथियों, मैं Anukul Dwivedi Asha ICS के YouTube channel Asha ICS virtual academy पे एक बार फिर से आप सभी का धुआंधार स्वागत करता हूं। साथियों, फिलहाल हम पढ़ रहे हैं Chhattisgarh ka itihas और छत्तीसगढ़ के इतिहास को जानने के क्रम में हमारी गाड़ी अब आ पहुंची है कल्चुरी राजवंश पे, जहां पिछले कई वीडियोस में हमने देखा छत्तीसगढ़ में कलचुरियों का आगमन और उनकी स्थापना के संबंध में हमने चर्चाएं की। इसके पश्चात हमने देखा इसके दो राजाओं का क्रम और राजाओं को जानने के क्रम में आज हमें चर्चा करना है रत्नदेव प्रथम के बारे में। जी हां साथियों, इस वंश का वास्तविक संस्थापक रत्नदेव प्रथम, जिसने सन 1045 से लेकर 1065 तक शासन किया और अपने 20 वर्षों के शासन में Ratanpur में कलचुरियों की अधिसत्ता कुछ इस तरीके से स्थापित की, प्रभुत्व कुछ ऐसा स्थापित किया कि आने वाले लगभग लगभग 700 वर्षों तक छत्तीसगढ़ के इतिहास में ये राजवंश कायम रहा। तो निश्चित तौर पे हम कह सकते हैं कि ये पूरे के पूरे कल्चुरी वंश का छत्तीसगढ़ में प्रथम महान शासक था, ऐसा कहने में हमें कोई संदेह नहीं है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में, सारी जानकारियां ले लेते हैं। हम जान रहे हैं रत्नदेव प्रथम के बारे में, जिसका कालखंड अगर हम देखें तो यह बनता है 1045 से एक हजार पैंसठ, एक हजार पैंसठ ईस्वी। ठीक है, उत्तराधिकारी किसका था? इसके पिता का नाम Kalingdev, जिनका शासन अवधि 1020 से लेकर 1045 ईस्वी तक रहा। तो Kalingdev के मृत्यु के पश्चात जब 1045 ईस्वी में Kalingdev की मृत्यु हुई, इसके पश्चात अगले उत्तराधिकारी के रूप में आपके रत्नदेव प्रथम ने आ, कल्चुरी वंश के, मतलब जो कोसल का कल्चुरी वंश था, इसके सिंहासन को सुशोभित किया। और इसके पश्चात अब जानते हैं इनके बारे में सारी चीजें। तो रत्नदेव प्रथम के जीवन की सबसे पहली घटना थी इनका विवाह। विवाह जिसके बारे में हमें जानना है और किताबों में भी सबसे पहली घटना के तौर पर इसी का जिक्र किया जाता है। विवाह इनका हुआ कोमोमंडल की राजकुमारी नोनल्ला से।
कौन थी? कोमोमंडल की राजकुमारी नोनल्ला। अब बहरहाल यहां यह जान लेना बहुत जरूरी लग रहा है कि कोमोमंडल आखिर छत्तीसगढ़ में या छत्तीसगढ़ के बाहर किस क्षेत्र को कहा जाता था, नोनल्ला कौन थी, वहां की राजकुमारी थी, इनके पिता कौन थे, ठीक है, ये सब इनकी ऐतिहासिकता क्या थी। तो आपको बहरहाल ज्यादा बेहतर होगा कि मैं नक्शे के माध्यम से इसकी जानकारी पूरी की पूरी दूं। तो देखिए, जब इस प्रकार से हम छत्तीसगढ़ का मैप देखते हैं तो मैप के आधार पे जानना ही ज़्यादा उचित होगा, क्योंकि देखिए ये है लगभग मिलता जुलता आपका छत्तीसगढ़, और यहाँ पर पड़ता है आपका कोरिया डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर पड़ता है आपका सूरजपुर डिस्ट्रिक्ट, हमें जितना जरूरत है बस उतना ही बनाएंगे। और कोरिया के ठीक नीचे अब जो आपका गौरेला पेंड्रा मरवाही, वर्तमान का जो गौरेला पेंड्रा और मरवाही जिला है, ठीक है, गौरेला पेंड्रा और मरवाही जिला है, इसी एरिया को क्या कहा जाता था उस समय? कोमोमंडल, कोमोमंडल। और उस वक्त कोमोमंडल का राजा हुआ करता था वज्जूक, वज्जूक या वजूवर्मन। तो भाई साहब ये जो वजूक या वजूवर्मन था, इसी की पुत्री थी नोनल्ला, पुत्री नोनल्ला इनकी पुत्री थी। अब हुआ ऐसा कि वजूक या वजूवर्मन जो कोमोमंडल का शासक था, इसका कोई भी पुत्र उत्तराधिकारी न होने की वजह से नोनल्ला को ही इसका उत्तराधिकारी माना गया, और नोनल्ला से जिसकी शादी हुई यानी रत्नदेव प्रथम, तो पूरा का पूरा जो कोमोमंडल का साम्राज्य है वो स्वाभाविक तौर पे किसके नाम पे चला गया? रत्नदेव प्रथम के नाम पे चला गया। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि विवाह संबंध के द्वारा भी इन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार किया। ठीक है, इसके बाद देखिए कोमोमंडल के बारे में आपने सुन लिया। इसके जीवन की दूसरी महत्वपूर्ण घटना थी राजधानी परिवर्तन। राजधानी परिवर्तन। देखिए साहब, तो इनकी जो पूर्व राजधानी थी, पूर्व राजधानी से इन्होंने स्थानांतरित किया नवीन राजधानी, नवीन राजधानी। देखिए इनकी पुरानी राजधानी थी Tumman, Tumman. और नई राजधानी थी Ratanpur, Ratanpur. Ratanpur की स्थापना इन्हीं रत्नदेव प्रथम ने सन एक हजार उनचास ईस्वी में किया। ठीक है, तो इस बात को बिल्कुल फीड कर लीजिए, है ना। और यहां पर एक चीज जो ध्यान देने योग्य है आपको बताऊं कि सबसे पहले आप ये जान लेना आपके लिए लाजमी होगा कि जो आपका पोर्शन पड़ता है साहब, वन मिनट, ये देखिए, ये है आपका वर्तमान बिलासपुर। ये बिलासपुर के ठीक पूर्व में पड़ जाता है आपका जांजगीर चांपा, ठीक है। और जांजगीर चांपा के ठीक ऊपर अगर आप इस तरीके से मैप देखें तो ये है सरगुजा, ये है आपका रायगढ़ और ये है कोरबा। अब कोरबा में एक बड़ा महत्वपूर्ण तहसील है कोरबा का पाली। कौन सा तहसील है जी? पाली। पाली तहसील में ही पड़ता है वर्तमान में Tumman, Tumman, ठीक है। तो आपको मैं बता दूं कोरबा में वैसे अगर आप देखें तो पांच तहसील हैं। पाली, पाली के ठीक ऊपर में पोड़ी उपरोड़ा, इसके ठीक पूर्व में बीचों बीच आपका कटघोरा पड़ता है, और आपका जो उत्तर पूर्व का क्षेत्र है यहाँ कोरबा तहसील, और दक्षिण पूर्व का जो क्षेत्र है वहाँ करतला तहसील पड़ता है, जिसमें पाली के बारे में हमें जानना है। और पाली जो है Tumman, पाली का जो Tumman है ये कलचुरी कालीन प्राचीनतम राजधानी, उनकी पहली राजधानी थी। आपको बताऊं कि जब कलचुरियों का छत्तीसगढ़ पर आक्रमण हुआ साम्राज्य विस्तार के लिए, उस वक्त पाली क्षेत्र में बाणवंशीय शासक Vikramaditya jaimeu का शासन था। Vikramaditya jaimeu को पराजित करके पाली क्षेत्र पर अधिकार किया किन्होंने? शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग की सेना ने। शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग कौन था? कोक्कल प्रथम का पुत्र। कोक्कल प्रथम कौन था? त्रिपुरी के कलचुरी शासक कोक्कल प्रथम का बेटा शंकरगढ़ द्वितीय मुग्धतुंग ने छत्तीसगढ़ में पाली क्षेत्र के शासक बाणवंशीय शासक Vikramaditya jaimeu को पराजित करके वहां से हटा दिया और उनकी राजधानी Tumman पे ही अपना शासन स्थापित किया। इस प्रकार यदि देखा जाए तो कलचुरियों की प्रथम राजधानी छत्तीसगढ़ में Tumman ही होती है। ठीक है, तो Tumman, अब Tumman में हमने Ratnadev पहले के जो Ratnadev से पहले के जो भी शासक देखे, चाहे हम Kalingraj की बात करें या हम कमलदेव की बात करें, तो दोनों ही शासकों ने Tumman में अपना शासन किया। दूसरी चीज, Ratnadev को भी उत्तराधिकार के रूप में Tumman ही रा, राजधानी के रूप में प्राप्त हुई और वहीं इनका राज्याभिषेक भी हुआ। वहां राजा बनने के चार साल बाद, अपने राज्यारोहण के चार साल बाद, या कहें चौथे वर्ष, क्षमा चाहूंगा, अपने राज्यारोहण के चौथे वर्ष इन्होंने Ratanpur की स्थापना उन्नीस सौ, माफ कीजिएगा, कब की, एक हजार उनचास ईस्वी में की। ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। और आज भी जब आप अंबिकापुर से बिलासपुर मार्ग, इस प्रकार अंबिकापुर से बिलासपुर होते हुए जब आप इस मार्ग से अंबिकापुर से बिलासपुर आते हुए, ये मार्ग जो है एन एच एक सौ तीस, तो एन एच एक सौ तीस में जब आप आएंगे तो बिलासपुर की ओर जब आएंगे तो पाली बस स्टैंड से ठीक बाहर निकल करके दाहिनी ओर लिखा हुआ है, एक बोर्ड बना हुआ है, एक रास्ता कटता है जहां एक बोर्ड बना हुआ है जहां लिखा है ऐतिहासिक नगरी Tumman. रास्ता है वहां से दस किलोमीटर दूर, लगभग लगभग दस किलोमीटर दूर वहां से Tumman पड़ता है। ठीक थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो इनकी जो नई राजधानी है वहां से लगभग पच्चीस तीस किलोमीटर आगे चलने पे आपको Ratanpur मिलता है। तो दोनों ही कलचुरियों से संबंधित जगह है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा इस चीज को। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन। अब इनके जीवन की जो, अच्छा थोड़ा सा Ratanpur के बारे में जान लीजिए। Ratanpur जिसकी स्थापना Ratnadev ने एक हजार उनचास ईस्वी में की, आपको मैं बताऊं ये नगर ऐसा वैसा नगर नहीं है, इसको चतुर्युगीपुर की उपाधि प्राप्त है। चतुर्युगीपुर। अब चतुर्युगीपुर कहने से क्या तात्पर्य है कि वह नगर जिसने वह नगर जिसने चारों युगों में अपना अस्तित्व बनाए रखा, चारों युगों में जिसका अस्तित्व रहा, उसे कहा गया चतुर्युगीपुर। अब वो चारों युग कौन कौन से थे देखिए आपके सतयुग, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग। ठीक है जी। सतयुग में इसे कहा गया मणिपुर, वहीं त्रेता युग में मणिकपुर कहा गया, द्वापर में हीरापुर और कलयुग में Ratanpur. Ratanpur या वर्तमान में चलता है Ratanpur. और तो और इस नगर को एक उपाधि भी प्राप्त हुई, एक उपाधिजनक संबोधन भी इस नगर के लिए है। देखिए वो उपाधिजनक संबोधन जो है वह है कि रत, रत, राजा Ratnadev ने इस नगर को इतना अच्छे से विकसित किया, इतना गौरवशाली बनाया, इतना समृद्धशाली बनाया कि इस नगर को साक्षात धन के देवता कुबेर की नगरी कहा गया। तो इसको उपाधिजनक संबोधन प्राप्त हुआ एक कुबेरपुर।
बिल्कुल स्मरण रखिएगा इस चीज को, ठीक है। तो ये हो गया भाई साहब आपका Ratanpur के बारे में। इसके बाद इनके जीवन की जो तीसरी महत्वपूर्ण घटना है वह है सिरपुर विजय, ठीक है। तो सिरपुर में किसे पराजित किया इन्होंने? देखिए सिरपुर है कहां? सिरपुर जो है वो अब महासमुंद जिले में पड़ता है। ये देखिए, ये है आपका जिला महासमुंद, यहां पड़ेगा आपका सिरपुर, ठीक है, यहां पे पड़ा आपका सिरपुर। और यहां पर सोमवंशीय शासक उद्योग केसरी का शासन था। उद्योग केसरी किस वंश के शासक थे? सोमवंशीय या भवगुप्त महाभवगुप्त चतुर्थ भी इसे कहते हैं, ध्यान रखिएगा। सोमवंशीय शासक उद्योग केसरी को पराजित करके इन्होंने सिरपुर का विजय किया 1055 ईस्वी में। ध्यान रखेंगे कब किया? 1055 ईस्वी में सिरपुर विजय किया। और तो और देखिए किसको पराजित किया वहां? सोमवंशीय शासक उद्योग केसरी को पराजित करके सन 1055 में विक्रम, माफ कीजिएगा, रत्नदेव प्रथम के द्वारा सिरपुर को जीता गया। इस प्रकार से देखा जाए तो न सिर्फ वैवाहिक संबंधों के माध्यम से, तथापि युद्धों में अपने रणकौशल, अपने बाहुबल के द्वारा भी इन्होंने कलचुरी साम्राज्य की सीमाओं का विस्तार करते हुए सिरपुर को कलचुरी साम्राज्य की सीमा के अंतर्गत शामिल किया। इस प्रकार से कतई संदेह नहीं है कि ये एक वीर और महान शासक थे। और साथ ही ध्यान रखेंगे, वीर और महान योद्धा के साथ ही ये एक निर्माण प्रिय शासक भी था। निर्माण प्रिय अर्थात काफी सारी मंदिरों का निर्माण करवाया, नगरीकरण करवाया, Tumman छोड़ करके Ratanpur आया, लेकिन Tumman को भी वैसा ही नहीं रहने दिया कि Tumman उजाड़ हो जाए। Tumman में भी इन्होंने निर्माण करवाया। ये देखते हैं इनके द्वारा किए गए निर्माण कार्य, इनके निर्माण, निर्माण कार्य या वास्तुशिल्प आप कह सकते हैं, ज्यादा टेक्निकल लैंग्वेज अगर यूज करना हो। देखिए Tumman में क्या-क्या बनवाया। Tumman में बंकेश्वर महादेव और इसके साथ ही रत्नेश्वर महादेव, ठीक है, ये Tumman में इनकी रचनात्मकता थी। इसके बाद लाफागढ़, लाफागढ़ में इन्होंने महिषासुर मर्दिनी का टेंपल मंदिर बनवाया।
महिषासुर मर्दिनी। देखिए क्या है, जितने भी राजपूत लोग हैं वो ज़्यादातर महिषासुर मर्दिनी, चंडी और माँ काली की ही उपासना करते हैं, ठीक है। तो महिषासुर मर्दिनी और ये सारे अवतार इनके चंडी अवतार हैं, यानी उग्र अवतार की ही पूजा करते हैं। तो महिषासुर मर्दिनी का बनवाया वहां। इसके साथ ही Ratanpur में इन्होंने महामाया मंदिर मंदिर का निर्माण करवाया। तो इस प्रकार से आप देखें थे तो ये सारे के सारे जितने भी जो कलचुरी शासक थे ये शैव मत के उपासक थे, लेकिन इन्होंने शाक्त शाक्त उपासना पे भी बराबर जोर दिया है और शाक्त उपासना के केंद्र भी निर्मित करवाए। अगर आप देखें शाक्त यानी शक्ति, यानी माँ दुर्गा चंडी की उपासना जहां होती है उसे शाक्त मत का केंद्र कहा जाता है, उसे शाक्त मत कहा जाता है, जिस मत, मत में माताओं की उपासना होती है, चाहे वो कोई भी माँ हो हमारी देवियां, ठीक है। तो महिषासुर मर्दिनी का निर्माण करवाते हैं, साथ में ये महामाया मंदिर का आ, महामाया, क्षमा चाहूंगा, ये क्या है मेरे साथ थोड़ा स्लिप ऑफ पेन चलता है, एक्चुअल दिमाग में जो चीज़ें रहती हैं वो इतनी ज़्यादा क्रिया रहती है कि उनका नियंत्रण मैं नहीं कर पाता और सोचता कुछ और हूँ, लिखता कुछ और हूँ, उस चक्कर में कभी अक्षर आगे पीछे हो जाते हैं, थोड़ा ये इशू है मेरे साथ। खैर चलिए, है ना, आप लोग मत रखिएगा ये इशू, नहीं तो आप लोग को भी ऐसे ही बोर्ड टांग के पढ़ाना पड़ेगा कैमरे के आगे, है ना। चलिए, तो महामाया मंदिर का निर्माण करवाया और आज जो भी महामाया Ratanpur जो है वो आज शाक्त मत का केंद्र है, एक शक्तिपीठ है, अध्यात्म का जो एक केंद्र बना, ठीक है। इनकी जो भी आध्यात्मिक या दार्शनिक उपलब्धियां अगर आपको लिखनी होंगी कलचुरियों की, तो उसमें इन चीज़ों को आप शामिल करिएगा, तो आपके मेंस में भी आंसर राइटिंग बहुत अच्छा हो जाएगा। प्री के हिसाब से मैंने कोशिश किया है कि जितनी भी बिंदु हैं इनसे रिलेटेड, रत्नदेव प्रथम से रिलेटेड, वो सारा का सारा देखिए कवर मैंने करवा दिया है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, और अगर समझ में आया होगा तो आ, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, और क्या क्या कहते हैं, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और कुछ कहते हैं क्या, हाँ, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, ठीक है, ताकि हमारे नोटिफिकेशंस आपको यथाशीघ्र प्राप्त हो सकें। तब तक के लिए जय हिंद।